क्या हालचाल है बच्चों? Good afternoon, am I audible? तो Adda247 IAS पे आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है नवीन तंवर, नाम तो सुना ही होगा बच्चा, 10 ईयर टीचिंग एक्सपीरियंस हो गया है टीचिंग का और ex government teacher, experience of interview और मेंस रहा है। उसके साथ ही this is my coupon code Naveen, अगर आप इसे अप्लाई करते हैं तो आपको एक अच्छा खासा डिस्काउंट तो मिलेगा, साथ के साथ आपको मेरी गाइडेंस भी मिलेगी। ये प्रीलिम्स जाते हैं UPSC Prelims 2024 को टारगेट करके ये बैच बनाया गया बच्चा, अराउंड 6400 का है, लेकिन अगर आप मेरा कूपन कोड नवीन इस्तेमाल करते हैं और अड्डा की ऐप से जाके इसे परचेज करते हैं तो आप देखिए नवीन कूपन कोड अप्लाई करो, प्लस यहाँ पे आपको ऐप पे कुछ कॉइन्स मिलेंगे, उस पर टिक करना, then your final price will be, ये देखो 5500 के आसपास आपको पड़ेगा। आपने करना क्या है, मेरा कूपन कोड नवीन इस्तेमाल करना है। पूरा एक जबरदस्त तरीके से डिजाइन किया गया बैच है, आपको एंटायर सिलेबस कराया जाएगा नेक्स्ट 6 मंथ के अंदर, और उसके साथ साथ आपको बहुत सारा वैल्यू एडेड मटेरियल मिलेगा। और अगर UPSC Prelims क्वालिफाई करना है तो अभी थोड़ा सीरियस भी होना पड़ेगा, तो उसके लिए आप इस बैच को परचेज कर सकते हैं। एक महापैक है बच्चा, महापैक की विशेषता है, सबसे बड़ी बात, आपको पढ़ाई में जो फ्रीडम चाहिए, मतलब बहुत सारे बच्चे रॉब में होंगे, बहुत सारे परिणाम में होंगे, तो रॉब वाले बच्चे भी अगर उनको लगता है यार नवीन सर की कुछ क्लासेस तो सिर्फ परिणाम में ही चलेगी, जान रहे हो ना, जैसे internal security, disaster management, society की क्लास है, वो परिणाम में है, रॉब में नहीं है। तो ऐसे अगर आपको स्विच करना है, बहुत सारे ऑप्शनल की चॉइस चाहिए, आप चाहते हो कि आप कोई भी ऑप्शनल पढ़ ले, हिंदी लिटरेचर भी पढ़, पढ़ना चाहे तो उसको पढ़े, या कुछ दिन पीएसआईआर पढ़ के देखना चाहते हो और फाइनली आपको डिसाइड करना है यार नहीं मुझे तो ज्योग्राफी के साथ जाना है, मैं ज़्यादा कंफर्टेबल हूँ, तो उस तरह की पढ़ाई की जो फ्रीडम है वो आपको सिर्फ महापैक में मिलेगी। अभी ये उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिल जाएगा, कूपन कोड आपको नवीन लगाना पड़ेगा। तो जब तक वैलिडिटी है इस महापैक की तब तक आपको पढ़ाई की ज़बरदस्त फ्रीडम है। तो जो एग्जिस्टिंग कैंडिडेट्स है, मतलब ऑलरेडी जिन्होंने रॉब को, परिणाम को या रायसीना हिल परचेज किया हुआ है, वो भी अपने आप को फाउंडेशन कोर्स से महापैक में अपग्रेड कर सकते हैं। तो एक अच्छी चॉइस है बच्चा। कल हमने संयुक्त राष्ट्र जैव विविधता अभिसमय पढ़ लिया था। मैं आपसे पूछना चाहूंगा, जरा एक बार मुझे बताना, जो हमारी biodiversity है वो कौन-कौन सी सर्विसेज प्रोवाइड कर रही थी, है ना, जैव विविधता के द्वारा कौन कौन सी आपको सर्विसेज दी जा रही है, कौन कौन सी सर्विसेज दी जाती है, एक बार आप मुझे बताओगे? कल मैंने आपको कूपन कोड बताया था आरपीएससी, एक बार इसकी फुल फॉर्म बस मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बता दो कि कौन कौन सी इकोलॉजिकल सर्विसेज प्रोवाइड होती है। आरपीएससी मैंने आपको कोड बताया था, इस कोड के बारे में आप मुझे जरा डिटेल में बताइए एक बार, बताना बच्चा इस कोड के बारे में एक बार। ये कोड क्या था आरपीएससी, फुल फॉर्म क्या है इसकी? हाँ फुल फॉर्म बता दो बस आप मुझे, फुल फॉर्म आरपीएससी की फुल फॉर्म क्या थी बच्चा? रेगुलेटिंग सर्विसेज, प्रोविजनिंग सर्विसेज और supporting services and cultural services. उसके बाद हमें पता चल गया कि जैव विविधता बड़ी सिग्निफिकेंट है और हमने UNCBD किया, UNCBD जैव विविधता को बचाने के लिए। अमेरिका ने लेकिन उसको सिग्नेचर नहीं किया। कल तक कहानी यहां तक आ गए थे। कल की कहानी ये थी, अमेरिका बोला भैया मैं नहीं साइन करूंगा इसको, मेरे को समस्या है। तो अमेरिका को क्या समस्या थी, ये रहो यहां पे आ गए थे, पूछ रहे थे कि नवीन सर ही बता सकते हैं इस बात का जवाब तो कि कहां अमेरिका नहीं करना चाहता। बच्चा विकसित देश क्यों करेंगे? विकसित देशों को जबरदस्त एक समस्या क्या है, विकसित देशों से उम्मीदें है कि वो टेक्नोलॉजी दे, विकसित देशों से उम्मीदें है कि वो फंड दे, पैसा दे, तकनीक दे। बहुत सारी कंपनीज जो विकसित देशों की है, बड़ी बड़ी कंपनीज, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज को एस्टेब्लिश किए हुए है, जो नेचर बेस्ड इंडस्ट्री है। सपोज करो कोई टिम्बर इंडस्ट्री है, टिम्बर लकड़ी उद्योग है, अगर आप फिर biodiversity के एम्बिट में लेके आओगे, कंपनियों को समस्या पैदा होगी ना फिर। तो बहुत सारी कंपनियों के हित क्या है, उनको नुकसान होगा। तो सरकार के ऊपर कंपनियों का दबाव है, वो नहीं चाहेंगे कि ऐसा कुछ हो, उनको समस्याएं पैदा हो। तो वही वाली बात यूएसए और UNCBD के बीच में क्या है, अमेरिका की बहुत सारी बायोटेक कंपनीज है, उनको इससे रिलेटेड जैसे ही उन्होंने ये सिग्नेचर किया, इसका अनुसमर्थन किया, तो उनको उन बायोटेक कंपनीज को जो जेनेटिक जो रिसोर्सेज है, मटेरियल है, उससे संबंधित जितना भी इनका इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट है, है ना, वो दूसरों देशों के साथ शेयर करना पड़ सकता है, जिससे उनको भयंकर नुकसान हो सकता है आर्थिक रूप से। सेकंड, इस बात को लेकर भी चिंता है कि अमेरिका प्राकृतिक संसाधनों की रक्षा के लिए, अब उम्मीद ये होगी भैया गरीब देशों की भी मदद करो, आर्थिक रूप से या अन्य रूप से मदद के लिए जिम्मेदार होगा।
और, और अमेरिका के ऊपर और ज्यादा पर्यावरणीय नियम लागू हो जाएंगे, जो अगेन अमेरिका के इंटरेस्ट के अगेंस्ट जाएंगे। उसके बाद जब UNCBD का दो 1992, 1993 की बात चल रही थी, कह रहे थे उसी टाइम पे लुप्त प्राय प्रजाति अधिनियम, एक ही अधिनियम था, अधिनियम का नाम था, ठीक है, एंडेंजर्ड स्पीसीज एक्ट था, उसके सहित बहुत सारे उस टाइम के कानून थे, उनका उस टाइम के जो टिम्बर इंडस्ट्री है और बहुत सारे संपत्ति अधिकार समूह है, पहले से ही उन कानूनों का विरोध हो रहा था। और अमेरिका एक नए कानून, मतलब ऑलरेडी अमेरिकन गवर्नमेंट के कानून का किसके द्वारा, वहां के टिम्बर इंडस्ट्री और बहुत सारे संपत्ति अधिकार समूहों के द्वारा विरोध किया जा रहा था। ऐसे में सरकार एक नई फजीयत अपने गले में मोल लेना नहीं चाहती थी। अमेरिका ने बोला भैया मैं नहीं साइन कर रहा, मैं रेटिफाइड नहीं कर रहा इसको, चलो तुम्हें जो करना है करते रहिए। और क्या है, अब जो ये एग्रीमेंट है, सुनो बच्चा एक चीज याद रखना, ये जो हमारा UNCBD आया, अब UNCBD, UNCBD का बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या है, biodiversity को क्या करना, प्रोटेक्ट करना। अब इस biodiversity से, इस biodiversity से जुड़े हुए बहुत सारे डायमेंशंस है, इस biodiversity से जुड़े बहुत सारे डायमेंशंस है, बहुत सारे डायमेंशंस है। अब उन सारे पक्षों को लेके बहुत सारे अलग-अलग अब ट्रीटीज और एग्रीमेंट किए जाएंगे। तो मतलब ये मान के चलो हमने एक मोटा खाका बना लिया, क्या एक बड़ी बड़ा मुद्दा है हमारा biodiversity. अब उस biodiversity के अंदर भी जैसे आपने देखा जो हमारा UNCBD था, तीन बात कर रहा था, जैव विविधता का संरक्षण, जैव विविधता का सतत उपयोग और जैव विविधता के उपयोग से प्राप्त होने वाले जो बेनिफिट्स है उनका फेयर एंड इक्विटेबल शेयरिंग, ये तीनों बातें हो रही थी। अब इन्हीं सभी मुद्दों से जुड़े हुए बहुत सारे और मुद्दे हैं, तो इस UNCBD के सप्लीमेंट में बहुत सारे और एग्रीमेंट आएंगे, जैसे नगोया आएगा, आइची आएगा, कुनमिंग आएगा, बहुत सारे, मतलब वो जैव विविधता से संबंधित ही आपके इश्यूज है, लेकिन उनको अलग-अलग एग्रीमेंट से उठाने की बात की गई। तो वो अल्टीमेटली वो सबके सब क्या कर रहे हैं, जैव विविधता के संरक्षण को ही सपोर्ट करेंगे वो सारे इश्यूज। थोड़ा ध्यान से समझना बच्चा, थोड़ा प्यार से समझना। कहता है इसी पे जो आपका UNCBD है, इसके दो सप्लीमेंट्री एग्रीमेंट है। सप्लीमेंट्री मतलब उसके अनुपूरक, उसको मदद करते हैं इसी आइडिया को मदद करने के लिए। पहला है जैव विविधता पर कन्वेंशन के लिए जैव सुरक्षा पर कार्टोजेना प्रोटोकॉल।
कार्टोजेना प्रोटोकॉल किस पे बच्चा? बायोसेफ्टी। बायोसेफ्टी वाला मुद्दा क्या हुआ, ये क्या दिक्कत है, मैं समझाता हूं, पहले एक बार इसको पढ़ लो। कहता है ये Cartagena protocol on biosafety, biosafety एक अंतरराष्ट्रीय ट्रीटी है जो कहती है कि जो लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म है या genetically modified organism, genetically modified organism मतलब आपने कुछ इस तरह से ह्यूमन इंटरवेंशंस किए जीवों में, स्पीसीज के अंदर, कि उनके जो जेनेटिक प्रॉपर्टीज है उनमें बदलाव आया है। अब जेनेटिक प्रॉपर्टी में बदलाव आ गया, अब जेनेटिक प्रॉपर्टी में बदलाव आके जैसे जीएम क्रॉप्स है, जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स के नाम सुने होंगे ना, आपने उसके अंदर पर्टिकुलर जीन डाला, हो सकता है वो किसी पेस्ट को रेजिस्ट करने के लिए डाला हो या किसी और के लिए। अब वो जो लिविंग मॉडिफाइड था, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म था, उसको हमने मॉडिफाइड कर दिया। अब उसको मॉडिफाइड करके हम उसको भेज रहे हैं। सपोज करो इंडिया किसी ऐसी, आ, फसल को या किसी ऐसे जीव को या ऐसे लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म को हमने अपने देश में बुला लिया, अपने देश में हमने उसको इंपोर्ट कर लिया। अब उससे हमारी biodiversity को, उससे हमारी इकोलॉजी को थ्रेट पैदा हो सकता है। तो इस पे भी एक समझौता करना जरूरी था कि कहीं हमने कुछ ऐसे बदलाव तो नहीं कर दिए उन ऑर्गेनिज्म के अंदर। अल्टीमेटली हम करना क्या चाहते हैं, हम तो चाहते हैं कि हमारी जो नई क्रॉप हो वो ज्यादा क्या हो, पेस्ट को रेजिस्ट करे, है ना, किसी भी तरह का थ्रेट हो उसको रेजिस्टेंट हो। लेकिन अल्टीमेटली वो बदलाव कुछ ऐसे हो गए, उन बदलाव के चलते लॉन्ग टर्म में हमारे इकोसिस्टम को ही खतरा हो गया। तो हमें ऐसे, ऐसे एक, अ, सप्लीमेंट्री, सप्लीमेंट्री एग्रीमेंट की रिक्वायरमेंट थी जो होलिस्टिकली biodiversity को प्रोटेक्ट करे। ऐसा ही हमारा है ये कार्टोजेना प्रोटोकॉल, एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है जो आधुनिक जैव प्रौद्योगिकी, हमारी जो बायोटेक्नोलॉजी है, उससे एक देश से दूसरे देश में जो लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म एलएमओज, इनके मूवमेंट को नियंत्रित करती है। मैं समझाता हूं आपको, एक चार्ट दिखाता हूं। चलो चलो, एक तो पूरक समझौता ये हो गया कार्टोजेना प्रोटोकॉल। सेकंड कहता है access and benefit sharing, access and benefit sharing मतलब जैव विविधता तक पहुंच और उससे प्राप्त होने वाले लाभ, उसका क्या करना, उनको साझा करना। पता चले आपने मलाई खुद खा ली और जिन देशों से आपने वो जेनेटिक मटेरियल लिया उन देशों को आपने ठेंगा दिखा दिया। एग्जाम्पल के साथ समझाऊंगा, डोंट वरी। तो जैव विविधता से जो लाभ प्राप्त हो रहे हैं वो उनका समान और न्यायपूर्ण तरीके से वितरण किया जाए, है ना। उससे उत्पन्न होने वाले लाभों के उचित और न्याय संगत साझाकरण पे है नगोया प्रोटोकॉल।
ये दो पूरक समझौते हैं किसके बच्चा? UNCBD। UNCBD का मतलब जब हम biodiversity को प्रोटेक्ट करने का जो हमारा एक कन्वेंशन आया, इसमें हमने दो सप्लीमेंट्री एग्रीमेंट जरूर किए। एक है Cartagena protocol, Cartagena protocol on biosafety, another one is Nagoya, Nagoya, Nagoya protocol. This is Nagoya protocol. ये नगोया प्रोटोकॉल है एबीएस, जैव विविधता से जो लाभ हो रहे हैं उसका समा, उसका समान और न्यायपूर्ण वितरण। और ये क्या है कि आपने बायोटेक्नोलॉजी का, जैव प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल करके ऑर्गेनिज्म में कोई बदलाव किए और उन बदलाव से आपके इकोसिस्टम और biodiversity को नुकसान पहुंच रहा है या नहीं पहुंच रहा, उसके लिए है कार्टोजेना प्रोटोकॉल ऑन बायोसेफ्टी। ये बात बताओ, ये टर्म समझ में आए क्या? जैव सुरक्षा और एक्सेस बेनिफिट शेयरिंग, ये दो अनुपूरक समझौते हैं किसके? UNCBD के। एक बार मुझे जरा जल्दी से बताना बच्चा, जरा जल्दी से, जल्दी जल्दी बताओ मुझे, जल्दी से जवाब दीजिए बच्चा, एक बार जवाब दो। ये बात समझ में आई या नहीं? मतलब हमने कल जो जैव विविधता पर संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन पढ़ रहे हैं, उद्देश्य क्या है? biodiversity, उसका इंपॉर्टेंस, जो उसका सिग्निफिकेंस है वो बचा रहे। biodiversity को लॉस हो गया तो अल्टीमेटली पूरी ह्यूमैनिटी को, पूरी अर्थ को या लिविंग ऑर्गेनिज्म को जबरदस्त खतरा है, तो उसको बचाना है। उसके अंदर हमने फिर ये दो जोड़े हैं। अब अगर मैं कहूं नगोया जो प्रोटोकॉल है, नगोया प्रोटोकॉल तो ऑलरेडी जो इसका ऑब्जेक्टिव है बच्चा, देखो क्या ऑब्जेक्टिव, जरा आना यहां पे, तीन मेन उद्देश्य थे, कहां गए? तीन मेन उद्देश्य क्या थे? आनुवांशिक संसाधनों के उपयोग से होने वाले लाभों का उचित और न्याय संगत बंटवारा, इसी से जुड़ा हुआ क्या है? नगोया, नगोया प्रोटोकॉल इसी से है। आ गई बात समझ में? बात समझ में आई ना? नगोया किससे संबंधित है? इस वाले से संबंधित है। और कार्टोजेना क्या कह रहा है? भाई इस तरीके से करो कि biodiversity प्रोटेक्ट रहे, इसके कंपोनेंट है उसका सस्टेनेबल यूज हो, आप ऐसा कोई ह्यूमन इंटरवेंशन मत कर देना, तकनीक के द्वारा, विज्ञान के द्वारा ऐसा इंटरवेंशन मत कर देना कि आपकी biodiversity को थ्रेट हो, हमें सस्टेनेबली यूज करना है।
ठीक है, अब समझो बच्चा, और थोड़ा सा और समझते हैं। चले अब आया, अब उठाते इस कार्टोजेना को, है ना, ये कार्टाजेना, ये वाला, इसको देखते कार्टाजेना, ये कार्टाजेना देखते इसकी कहानी क्या है, कार्टाजेना की कहानी। इसको साइन करने वाली पार्टीज मतलब 173 देशों ने इस पे सिग्नेचर कर दिया। इंटरनेशनल ट्रीटी है, ये क्या कहती है, हमने बायोटेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके उनमें कुछ नया वैल्यू ऐड किया, कोई आनुवांशिक या जेनेटिक चेंज किए, हमने नई क्रॉप तैयार की, हमने नया जीव तैयार किया, उसमें लड़ने की भिड़ने की ताकत पैदा की, ताकि उन जो पेस्ट अटैक है या कोई और चीज है उसका वो सामना कर सके। तो पहले मैं आपको कुछ ऐसे एग्जांपल्स दिखाता हूं। ये देखो UNCBD है ना, वेबसाइट से ही लेके आया हूं मैं आपको, example of GMOs resulting from agriculture biotechnology. कृषि में हमने जिस जैव प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल किया, हमने कुछ बनाया है। ये देखो, हमने कुछ प्रोडक्ट है उसको अप्रूव्ड किया है। जैसे सोयाबीन के अंदर हमने हर्बिसाइड टॉलरेंस कुछ डाला है, यहां पे बायोटेक्नोलॉजी का इंटरवेंशन करके जेनेटिक चेंज किया है, ये वाला जेनेटिक चेंज किया। हमने प्रॉपर बताया है कि सोयाबीन के अंदर हर्बिसाइड टॉलरेंस हमने जेनेटिक बदलाव किए। उसके बाद जो कॉर्न है, आपका कॉर्न है, उसके अंदर वो जो इंसेक्ट है, जो कीट है, उसके ऊपर अटैक करे, वो उससे बचा रहे, उसको लेके हमने ये जेनेटिक चेंज कर दिया। ये टेक्निकल लैंग्वेज है, बायोटेक्नोलॉजी से हमने क्या चेंज किया, अप्रूव मिल चुका है। तीसरा, हमने जो कनोला है, है ना, कैनोला है, उस कैनोला के अंदर फैटी एसिड के कंपोजिशन को चेंज किया, उसके लिए हमने ये उसमें जन जो आनुवांशिक बदलाव किए। एक और एग्जाम्पल है वायरस, विषाणुओं, उस विषाणु उस पर अटैक ना करे। जैसे प्लम है, प्लम फ्रूट है, इसके ऊपर अटैक ना हो विषाणु का, या उससे वो ज्यादा प्रभावित है, तो उसके हमने ये जेनेटिक बदलाव कर दिए, अप्रूव हो गए। अब आपने बोला कि ये जो प्लम है अब इस वायरस से प्रभावित नहीं होगा। आपने बोला ये कैनोला है, ये कैनोला के अंदर हमने फैटी एसिड का कंपोजिशन चेंज कर दिया। ये कौन है, अब ये कौन इस इंसेक्ट से प्रभावित नहीं होगा, कोई कीट है कोई, वो उसको नुकसान पहुंचा रहा है, तो इनके अंदर टॉलरेंस आ गई। ये प्रोटीन का पाउडर खा के बैठ गए हम, अब देखो अब हमारा कोई क्या बिगाड़ेगा। अब ये कह रहे हैं आपने ये बदलाव तो कर दिए, अब बदलाव करने के बाद ये सोयाबीन है ना, ये आपका क्या हो गया, कॉर्न, ये कनोला, ये प्लम, ये क्या हो गया, अब जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म हो गया।
हो गया नहीं? इनके आपने इसको मॉडिफाइड कर दिया, इसमें बदलाव कर दिया। अब आपने बदलाव करने के बाद अब क्या करें, इंटरनेशनल लेवल पे ट्रेड वगैरह भी होगा, एक देश से दूसरे देश में ग्लोबलाइजेशन का दौर है, प्रोडक्ट्स एक से एक देश से दूसरे देश में जा रहे हैं। अब मेन समस्या क्या है, कार्टाजेना क्या कहता है कि आपने सोयाबीन के अंदर ये चेंजेस तो कर दिए, आपने कॉर्न के अंदर ये चेंज तो कर दिया, आपने कैनोला के अंदर, आपने प्लम के अंदर ये चेंज तो कर दिया, भाई कहीं इस चेंज के चलते आपके इकोसिस्टम को, biodiversity को नुकसान ना हो जाए, स्वयं इस जीव को नुकसान ना, इस ऑर्गेनिज्म को नुकसान ना हो जाए, ये वाली बात है। जल्दी से बताओ ये बात समझ में आई या नहीं? जल्दी जवाब दीजिए बच्चा मुझे, जल्दी से मुझे जवाब दीजिए। क्या जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म से क्या मतलब है, लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म से क्या मतलब है? और अगर इतना समझ में आया, अब इनका जो लेन देन होगा देशों के बीच, आयात निर्यात होगा, उससे कोई खतरा ना हो जाए, उसके लिए है कार्टेजेना। जल्दी से बताओ मुझे, जल्दी से बताओ। ठीक है, ये अच्छे से समझ में आ गया आप लोगों को, ये अच्छे से समझ में आ गया ना। अब ये कह रहा है देखो रिस्क क्या है इसके साथ साथ, सेम वेबसाइट से है ना, यूएन की वेबसाइट से, UNCBD की वेबसाइट से मैं लेके आया हूं, है ना, ताकि आपको ये मुद्दा समझ में आए। देखो ये क्या कह रहा है, इसके होने से आपने जो उसके जीन में बदलाव किया है, ठीक है, आपने आ, आपने क्या किया, किसी एक स्पीसीज के अंदर आपने बदलाव किया है, अननोन कॉन्सिक्वेंसेस, इसके अज्ञात, इसके दुष्परिणाम हो सकते हैं, क्योंकि आपने क्या किया, आपने उस जीन के अंदर, सोयाबीन के अंदर कुछ लाके आपने डाल दिया है, किसी और लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर आके आपने कोई सा इंटरफेरेंस किया, कह रहे उसका मेटाबॉलिज्म खुद भी प्रभावित हो सकता है, उसकी ग्रोथ रेट प्रभावित हो सकती है, ओके, और बहुत सारे पर्यावरणीय कारकों के प्रति उसका जो रेस्पॉन्स है वो प्रभावित हो सकता है। अब ये कहता है इससे न केवल वो जीव प्रभावित होगा, सुनो, कहता है न केवल इससे वो जीव प्रभावित होगा, वो ऑर्गेनिज्म जिसमें आपने छेड़खानी की है, कहता है उस ऑर्गेनिज्म के साथ साथ plus GMO itself but also natural environment in which that organism is allowed to proliferate.
क्रिएट, उससे आसपास का जो एनवायरनमेंट है उससे ह्यूमन बींग्स जो उन प्रोडक्ट्स को कंज्यूम करेगी या उससे इंटरेक्ट करेगी वो भी दुष्प्रभावित हो सकते हैं। लिविंग ऑर्गेनिज्म, ह्यूमंस, ठीक है, एनवायरनमेंट। आपने जेनेटिकली मॉडिफाइड फूड तो बना दिया, ठीक है, इससे इन सबको प्रभावित, दुष्प्रभावित कर सकता है। तो अगर यूपीएससी स्टेटमेंट देता है कि जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म या लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म आपके पर्यावरण के लिए या मानवों के लिए पूर्णतः, है ना, क्या है, पूर्णतः सेफ होते हैं, सेफ होते हैं, क्वेश्चन मार्क है, रिस्क है बच्चा, इनके साथ रिस्क जुड़ा हुआ है, ठीक है, रिस्क जुड़ा हुआ है, रिस्क जुड़ा हुआ है, ठीक है। Horizontal gene transfer of pesticides, herbicide और antibiotic resistance to other organism would not only put human at risk but it would also cause ecological imbalance. Previously, है ना, innocuous plant to grow uncontrolled. ये मतलब आपके पूरी कहानी वही है, आप इसको पूर्णतः सुरक्षित नहीं कह सकते, इसमें संभावनाएं बनी रहेगी कि वो पर्यावरण को, ह्यूमन को और खुद उस ऑर्गेनिज्म को ये एक थ्रेट बन जाएगा। इसी को लेके है बच्चा ये आपकी कार्टाजेना प्रोटोकॉल ऑन बायोसेफ्टी, जैव सुरक्षा। तो अब आप खुद मुझे बताओ, क्या ये जैव विविधता का संरक्षण वाला जो पहला कंपोनेंट है, पहला जो कंपोनेंट है कार्टाजेना, कार्टाजेना जो प्रोटोकॉल है वो UNCBD के, UNCBD के ऑब्जेक्टिव जो वन है, गोल वन है और जो गोल टू है, अगर यूपीएससी कहता है UNCBD उसका जो गोल टू है उन दोनों से जुड़ा हुआ है, क्योंकि ये सतत इस्तेमाल की बात करता है और जैव विविधता के संरक्षण की बात करता है। तो कार्टाजेना प्रोटोकॉल क्या हो गया बच्चा, UNCBD का सप्लीमेंट्री प्रोटोकॉल हो गया। इसलिए मैं बोल रहा था ये सप्लीमेंट्री क्यों हो गया, क्योंकि UNCBD का जो ऑब्जेक्टिव्स है अल्टीमेटली उसी को सपोर्ट कर रहा है, इसलिए हमने इसको सप्लीमेंट्री एग्रीमेंट बोला। इसीलिए हमने नगोया को भी सप्लीमेंट्री बोला था, क्योंकि वो इसके ऑब्जेक्टिव या गोल नंबर तीन को अचीव करने में हेल्प करेगा। ठीक है, आ गई बात समझ में? ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा।
ग्रेट, आगे चलते हैं। तो दिस इज कार्टाजेना हो गया। तो ये कब आया बच्चा? ये इसे 29 जनवरी साल 2000 को जैव विविधता पर कन्वेंशन के एक सप्लीमेंट्री एग्रीमेंट के रूप में अपनाया गया और ये 11 सितंबर 2003 से ये लागू हो गया। शॉर्ट नोट्स बना लेना बच्चा, ये पूरा जो UNCBD है ना, इस पे एंटायर पे एक शॉर्ट नोट्स बना के रखना, पूरा 2-3 पेज के अंदर पूरा UNCBD, 3-4 पेज के अंदर पूरा यूएनएफसीसी, 3-4 पेज के अंदर यूएनसीसीडी पूरा हो गया एक साथ हमारा। इस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे, शॉर्ट नोट्स बनाएंगे अल्टीमेट तरीके से, और स्पेस छोड़ना बच्चा, क्योंकि करंट अफेयर मैं ही पढ़ा रहा हूं, रेगुलर उसका अपडेशन होता रहेगा, रेगुलर अपडेशन भी तो करना है अपने को। ठीक है, वेल डन, आ जाओ। तो ये, ये डेट याद रखना, लागू ये हुआ, इसको अडॉप्शन 2000 में किया गया था। तो अब ये क्या कहता है, मॉडर्न बायोटेक्नोलॉजी से उत्पन्न जो आपने मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म है उनके द्वारा उत्पन्न संभावित जोखिम से जैव विविधता की सुरक्षा करना चाहता है। ऑब्जेक्टिव 1 ऑफ UNCBD उसको अचीव करने की बात कहता है। अब ये कहता है अगर जब ऐसा होगा, है ना, अगर जब ऐसा होने वाला है, लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म एक देश से दूसरे देश में जाएंगे। सपोज करो चाइना वाले ने, चाइना वाले ने ये बदलाव किया है ना, चाइना वाला बोलता है मैंने भैया प्लम के अंदर ये बदलाव कर दिया, अब प्लम के ऊपर वायरस नहीं, अब आप जो प्लम होगा इस प्लम की क्रॉप को कोई वायरस, वायरस खराब नहीं करेगा, हमने बढ़िया तैयार कर दिया। तो अब जब चाइना, जब चाइना सपोज करो चाइना इसको भेज रहा है दुनिया भर में, है ना, चाइना दुनिया भर में भेजने की प्लानिंग कर रहा है, चाइना इसको बोल भेजेगा कि चलो मैं अफ्रीका में भेज देते हैं, उन्होंने प्लम नहीं खाया होगा, है ना, श्रीलंका वालों को भेज देते हैं, उनके यहाँ प्लम ना होता होगा, भेज देंगे, वहां के लोग खाएंगे, खूब एंजॉय करेंगे। तो इन्होंने बोला उसके लिए जिन देशों के साथ इसका अब आप ट्रेड कर रहे हो, है ना, वहां पे एडवांस, है ना, एडवांस्ड इंफॉर्म्ड एग्रीमेंट होगा, ताकि उसमें बताया जाएगा कि हमने ये किया है, ये ये हमने बदलाव किए हैं, वो देश जिनके बीच में ये लेन देन हो रहा है उसका, उसको लेके ये पूरा का पूरा एडवांस्ड इंफॉर्म्ड एग्रीमेंट, पूर्व अग्रिम सूचित समझौता प्रक्रिया स्थापित करता है कि उन देशों को अपने क्षेत्र में ऐसे जीवों के आयात से सहमत होने से पहले सूचित निर्णय के लिए आवश्यक जानकारी प्रदान करेगा। वो बताएगा भैया मैंने क्या-क्या किया है।
ये जानकारी देनी पड़ेगी। बात आई समझ में? तो अगर यूपीएससी आपसे पूछता है, यूपीएससी आपसे पूछता है कि एडवांस्ड, एडवांस्ड प्राय समाचारों में चर्चा में रहने वाला advanced informed agreement, informed agreement का संबंध किससे है, किससे है, है ना, बायोसेफ्टी से। बायोसेफ्टी वाला जो हमारा क्या है, कार्टाजेना है, उससे ये रिलेटेड है। कार्टाजेना, कार्टाजेना से है बच्चा, एडवांस्ड इंफॉर्म्ड एग्रीमेंट, याद रहेगा। चले नेक्स्ट, नेक्स्ट पॉइंट क्या है, नेक्स्ट क्या है? अब फिर आया Nagoya protocol, second, second supplementary agreement है नगोया प्रोटोकॉल। नगोया प्रोटोकॉल ये कहता है कि भैया जो जेनेटिक मटेरियल है उस जेनेटिक मटेरियल से जो बेनिफिट मिल रहा है, सपोज करो अंग्रेज आए अफ्रीका के अंदर, बढ़िया यूएस वाले यूरोप वाले, उन्होंने देखा भैया अरे भैया अफ्रीका के पास तो ऐसा जबरदस्त जेनेटिक रिसोर्सेज है, दुनिया जिन बीमारियों से त्रस्त पड़ी है उनका इलाज, उसका जो बहुत सारा जेनेटिक मटेरियल अफ्रीका के फॉरेस्ट रीजन में है, यहां तो बहुत सारी ऐसी वेजिटेशन मिल रही है, बहुत सारा ऐसा जीव है जिससे हम वो पदार्थ प्राप्त कर सकते हैं जिससे दुनिया भर के लोगों की बीमारियों का इलाज करा जा सकता है। या अमेज़न के रेन फॉरेस्ट के अंदर ऐसा जेनेटिक मटेरियल है, है ना, उसको अगर प्राप्त कर लिया जाए तो दुनिया में बहुत सारी बीमारियों का इलाज किया जा सकता है। बहुत बढ़िया, आ गए। अब वो क्या किए, अफ्रीका के जंगलों से, अमेज़न रेन फॉरेस्ट से, इंडिया से या कहीं से हिमालय में आए, स्टडी करके ले गए। देखा भैया यहां तो बड़ी जबरदस्त जड़ी बूटी मिल रही है, इसको अगर इससे ये एक्सट्रैक्ट निकाल लेंगे, इससे ये दवा बना देंगे तो गजब। तो चलो आप आओ, आपने वो दवा निकाली, आपने वो जेनेटिक मटेरियल यूज किया, लेकिन उस जेनेटिक मटेरियल को यूज करने के बाद आप बड़ी-बड़ी कंपनियों ने उससे बहुत सारा प्रॉफिट कमाया, और प्रॉफिट कमाने के बाद वो देश हाथ पे हाथ धरे ताली बजाते रहे, वाह अमेरिका वाला क्या दवाई बनाया है, है ना, बहुत बढ़िया दवाई। अरे दवाई जो बनाया है आपके देश से ही लेके गया है वो मटेरियल। अच्छा हमारे जड़ी बूटी से बना है, हाँ, तो भाई उसने हमें क्यों नहीं दिया उसमें से कुछ? This is Nagoya, this is Nagoya. ये नगोया सेम है, ये कहता है एक्सेस बेनिफिट शेयरिंग, जैव विविधता से या आनुवांशिक संसाधनों से जो बेनिफिट मिल रहा है भैया उसका न्याय संगत है ना, न्याय संगत और समानता पूर्वक उसका शेयरिंग किया जाए। गड़बड़ है, सोच में खोट है, तो इस तरीके से शोषण ना हो। जो जेनेटिक मटेरियल है उसका ट्रांसपेरेंसी से जो बेनिफिट लिया गया उसको आप दो उन देशों को भी। ये चीटिंग है, हाँ, उसी चीटिंग से बचाने के लिए। तो एबीएस एक्सेस बेनिफिट शेयरिंग है। एबीएस का मतलब एक्सेस बेनिफिट शेयरिंग, एबीएस। तो ये जापान के नगोया 29 अक्टूबर 2010 को अपनाया गया और 12 अक्टूबर दो हज़ार, 2014 से ये एप्लीकेबल हुआ। अब ये कहता है इसमें क्या-क्या कवर्ड है, एक बार देख, देख लेते हैं, सीधा वेबसाइट से लेके आया हूं। Nagoya protocol applies to genetic resources, उस आनुवांशिक संसाधन पे अप्लाई होता है that are covered by CBD, जो कि UNCBD convention on biodiversity के द्वारा कवर्ड है, and to the benefit arising from their utilisation, और उसके इस्तेमाल से जो आपको बेनिफिट मिल रहे हैं उसको लेके है। उसके साथ साथ ये ट्रेडिशनल नॉलेज को, है ना, अगर उस जेनेटिक रिसोर्सेज के साथ जुड़ी हुई है उस ट्रेडिशनल नॉलेज को भी शामिल करता है। What is this traditional knowledge? What is this traditional knowledge? समझो ये ट्रेडिशनल नॉलेज क्या है। आपको मैं एक चीज बताऊं, पूरी दुनिया में जो योग, प्राणायाम और आसन का जो बिजनेस है तकरीबन कितने बिलियन डॉलर का होगा? अराउंड योग, प्राणायाम, आसन अराउंड 100 बिलियन डॉलर की इंडस्ट्री है ये, अराउंड 100 बिलियन डॉलर। और योग, प्राणायाम और आसन दुनिया में सबसे पुराने एविडेंसेस भारत में है। भारतीय ऋषि मुनि, भारतीय परंपरा है। अब हम बोल रहे हैं कि डायबिटीज को कंट्रोल करने के लिए ये आसन करो, है ना, आ, लंग डिजीज का सॉल्यूशन करने के लिए इस तरह से प्राणायाम करो, ऐसे छोड़ो, ऐसे लो, होल्ड करके रखो। अब ये अमेरिका वाले क्या करें, आए इंडिया से सीख गए, अरे भाई इनके पास तो जबरदस्त नॉलेज है, कोई दवा ववा कुछ भी नहीं, खुले में बैठो सुबह, है ना, इनके बाबा लोग तो हजारों साल से कर रहे हैं और अभी भी ये फ्री में ही दे रहे हैं ये सारी चीजें। ओहो, इतना दिव्य ज्ञान लेके बैठे हैं भैया, इससे तो पैसा कमाने वाला है, चलो अमेरिका लेके चलते हैं, है ना। उधर बोलेंगे कि ये सब हमने सीखा है, है ना, हमारा ही है, सब कुछ बढ़िया। अरे भाई, हमारा ट्रेडिशनल नॉलेज, ये हमारा ज्ञान, हमारी परंपरा, हमारे अभ्यास, आज तुम उसको अपने नाम करा लोगे, कल बोलोगे देखो दुनिया वालों इस पे हमने पेटेंट ले लिया, ये हमने दिया है दुनिया को, देखो।
कल को हमारी, हम आ, हजारों सालों से हम हल्दी, है ना, नीम, जायफल, इनके हम मेडिसिनल वैल्यूज को हम जानते हैं, हमारे पूर्वज लोग जान रहे थे, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी से, ट्रेडिशन से ट्रेडिशन में चलते आ रहे हैं। हमें पता है सर्दियों में खांसी जुकाम होगा तो भैया जायफल ले लो, हल्दी का दूध उबाल के पी लो, है ना। कुछ कट जाता था हमारी उंगली वगैरह तो हम हल्दी का पेस्ट लगा देते थे, है ना, हम तो मिट्टी भी लगा देते थे। तो हमें तो वो प्रॉपर्टीज पहले से पता था, नीम के गुण, हल्दी के गुण, अदरक के गुण, सब बहुत पहले से। अब वो बहुत होशियार आए, देखे अरे भैया जबरदस्त नॉलेज है, ये तो हेल्दी कैंसर को फाइट करती है, ये इंडियन लोग तो घोल घोल के पी जाते हैं दूध में उबाल के। तो अगर पीढ़ियों से, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पिछले हंड्रेड्स ऑफ ईयर से या थाउजेंड ऑफ ईयर से कोई नॉलेज एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में ट्रांसफर हो रही है, उस वो भी किसके अंदर शामिल है? नगोया प्रोटोकॉल। लोगों का जो पारंपरिक ज्ञान है उसको भी प्रोटेक्ट किया जाएगा, और उससे अगर कोई देश बेनिफिट ले रहा है तो मूल देश को या जिसका वो जेनेटिक मटेरियल है आपको उसका लाभ देना पड़ेगा। This is about Nagoya. आई बात नगोया के बारे में समझ में? जल्दी बताओ, नगोया समझ में आया? What is Nagoya? तो ये कह रहा है देखो भैया नगोया प्रोटोकॉल है, ऐसे लागू हुआ तो टीकेडीएल, ये ट्रेडिशनल नॉलेज क्या है, what is this traditional knowledge, मैंने लिख के दिया है आपको। पारंपरिक ज्ञान वह ज्ञान, वो जानकारी, वो स्किल है ना, वो प्रथाएं हैं। हम योग करने हम जानते हैं, वज्रासन हम जानते हैं, मयूरासन हम ये जानते हैं, दस तरह के मंडूकासन करना जानते हैं, है ना, हम बटरफ्लाई तितली आसन करना जानते हैं, वज्रासन, भुजंग आसन, बहुत सारे क्या है हमारे पास, बहुत सारी नॉलेज है, जानकारी है, कौशल है, बहुत सारे हमारे पास प्रथाएं ऐसी है। एक समुदाय के भीतर जो पीढ़ी दर पीढ़ी विकसित होती है, कायम होती है और ट्रांसफर होती रहती है, और उसका हमारी संस्कृति का और हमारी स्पिरिचुअलिटी का वो हिस्सा है। हम तो ध्यान हजारों साल से लगा रहे हैं। कल अमेरिका वाले, यूरोप वाले बोलते हैं देखो ध्यान लगाने से ना इधर बहुत बॉडी बिल्कुल कंट्रोल होती है, है ना, जबरदस्त तरीके से आप, आप अपने शरीर के बहुत सारे विकारों को सिर्फ ध्यान से ही सॉल्व कर सकते हो। हम बोलेंगे ध्यान, और उसका वो पैसा भी कमाएंगे। और जो मैंने आपको बताया ना, ये हंड्रेड बिलियन डॉलर का जो पूरा योग इंडस्ट्री है, you won't believe thirty three percent इससे कमा कौन रहा है? यूएसए। आपको पता है ये हंड्रेड बिलियन डॉलर का जो इंडस्ट्री है ना, इस इंडस्ट्री, हाँ हमारे वाले तो मुफ्त में ही सिखा रहे हैं, फ्री में, हाँ, अब योग का पैसा लेगा भाई, इसका थर्टी थ्री परसेंट यूएसए कमा रहा है।
ताज्जुब की बात है ना, ताज्जुब की बात है, यस ताज्जुब की बात है। जब मैंने पढ़ा तो मुझे भी बड़ा ताज्जुब लगा, अरे भाई साहब कितने होशियार लोग हैं ये, ये हर चीज पे धंधा करना जानते हैं, ये कैपिटलिस्टिक लोग हैं, नियम कानूनों को तोड़ना मरोड़ना जानते हैं, होशियार है ना। चलते हैं। तो पारंपरिक ज्ञान विभिन्न प्रकार, अब पारंपरिक ज्ञान किससे मतलब है सर जी? पारंपरिक ज्ञान में क्या, ज्ञान में क्या है? अगर हम एग्रीकल्चर का कोई मेथड जानते हैं, दैट इज ऑल्सो, कोई वैज्ञानिक, कोई तकनीकी, या हम अपने इकोलॉजी से, या हम ऐसा कोई औषधीय ज्ञान है जो कि किससे संबंधित है, जैव विविधता से भी संबंधित है, तो वो हमारा ट्रेडिशनल नॉलेज में है। तो नगोया क्या कहता है कि लोगों की जो उनको हजारों साल से या सैकड़ों साल से जो परंपराएं है, उससे उन्होंने जो ज्ञान संरक्षित रखा हुआ है उसको भी प्रोटेक्ट करेंगे भाई, उसको भी प्रोटेक्ट करना होगा। फिर अब ये बोला ये नगोया इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? नगोया क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि वो जेनेटिक रिसोर्स है, उसके जो प्रदाता है, मतलब जहां से आप लेके आ रहे हो और जो इस्तेमाल कर रहे हो, दोनों के लिए ज्यादा कानूनी अच्छे से व्यवस्था कर दे ताकि शोषण ना हो, शोषण ना हो। पता चला कि आप तो है ना, कल को आपको क्या, जैसे बचपन में तो यार जैसे नीम के पत्ते होते, बचपन में घूमने फिरने के लिए जाते थे सुबह सुबह, पेड़ पे नई नई कोपले आए, उसे तोड़ा धोया खा गए हम। कल को पता चल रहा है कोई दवाई आ रही है, है ना, कल को कोई दवाई आ रही है, कोई मेडिसिन खा रहे हो और उसमें नीम का ही एक्सट्रैक्ट है, नीम का एक्सट्रैक्ट है, है ना, पांच रुपए का एक कैप्सूल खा रहे हो, पांच रुपए का, दस रुपए का आप एक खा रहे हो। अरे भाई ये फ्री की चीज का पैसा, फ्री की चीज का पैसा, चलो होता है। तो कहता है उसमें थोड़ा ट्रांसपेरेंसी लेके आएगा, कहां से आपने वो जेनेटिक रिसोर्स किया, उसके उपयोगकर्ता कौन है, उसके प्रदाता कौन थे, ट्रांसपेरेंसी रहे। जेनेटिक रिसोर्सेस तक पहुंच के लिए ज्यादा पूर्व अनुमेय स्थिति, मतलब हम ज्यादा अच्छी प्रिडिक्टेबल कंडीशंस को पहले से ही डिफाइन कर ले, कैसे होगा इन फ्यूचर ऐसे मुद्दे आ सकते हैं, समाधान कैसे करेंगे। और जब जेनेटिक रिसोर्स प्रदान करने वाले देश को छोड़ दे तब लाभ साझाकरण सुनिश्चित करने में मदद करना। जैसे आप अफ्रीका से लेके चले गए भैया वो जेनेटिक रिसोर्सेज, आप इंडिया से उस जेनेटिक रिसोर्स को लेके चले गए, विदेश में डेवलप्ड कंट्री लेके चली गई है ना, यूरोप वाले लेके चले गए है ना, तो भैया क्या होगा? तो सुनिश्चित करो कि भैया कैसे करोगे आप, ये जो लाभ आप ले रहे हो उसका बेनिफिट कैसे इंश्योर होगा, हमें क्या मिलेगा।
तो वही मैंने एग्जाम्पल दिया, एग्जाम्पल दिया कि इसके पास जेनेटिक रिसोर्सेज है। जेनेटिक रिसोर्सेज यूरोप वाले आके बोलेंगे भैया तुम्हारे जंगलों में ऐसा मटेरियल है, ऐसे संसाधन है आपके जंगलों में, अगर दुनिया को मिल जाएंगे तो भाई साहब है ना पूरी दुनिया में हजारों करोड़ों डाटा दिखाएंगे, millions of people die every year, ये वो इमोशनल कर देंगे, अच्छा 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 हाँ अमेरिका वालों को ज़रूरत है, कनाडा वालों को ज़रूरत है, मैक्सिको के लोग भी परेशान हैं, इधर ब्राज़ील वाले, दक्षिण अमेरिका वाले, है ना, इधर एशिया, यूरोप, सब त्राही त्राही कर रहे हैं, है ना, इंडिया में भी समस्याएं हैं, आप अपना जेनेटिक रिसोर्सेज काम का है, बोले भाई ले जाओ ले जाओ, बढ़िया बात है, लेकिन आपने इससे जितना भी प्रॉफिट मेकिंग किया, आपने जितना प्रॉफिट मेकिंग किया, आपने जितना बेनिफिट लिया, आपको शेयर करना होगा, कोई दिक्कत नहीं। उसकी व्यवस्था करता है कौन? Nagoya. Nagoya, that's why Nagoya क्या करता है बच्चा, जो गोल थ्री है UNCBD का गोल थ्री है कि जेनेटिक रिसोर्सेज से मिलने वाले बेनिफिट का फेयर और इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन करना होगा भाई आपको। That's why Nagoya protocol is supplementary, supplementary protocol, supplementary protocol है किसका? UNCBD का। मेरे हिसाब से अब ये बात आप जिंदगी में कभी नहीं भूलोगे कि कैसे नगोया और कैसे कार्टाजेना UNCBD के सप्लीमेंट्री प्रोटोकॉल है, क्योंकि UNCBD का जो गोल वन, गोल टू और जो गोल थ्री है उसी को अचीव करने में ये हेल्प कर रहे हैं। बात आई समझ में? अगर समझ में आ गया हो ये पूरा मुद्दा तो एक बार like तो बनता है बच्चा, है ना, एक बार like तो बनता है ताकि इसको आगे खींचे। अभी अगर मुद्दा क्लियर हुआ है तो जल्दी से like ठोको, जल्दी से like ठोको, फिर आगे खींचते हैं इसको। ठीक है, बहुत बढ़िया, वेल डन बच्चा। चलते हैं आगे। फिर क्या कहता है, नगोया प्रोटोकॉल में क्या शामिल है? ये उन जेनेटिक रिसोर्सेज पे लागू होता है। अब एक इंपॉर्टेंट चीज बच्चा, point to be noted, point to be noted, to be noted, ये एक इंपॉर्टेंट शब्द बार बार आ रहा है, ये भूल ना जाना। कहता है ये उन जेनेटिक रिसोर्सेज को शामिल करता है। दुनिया भर में तो पता नहीं कितना जेनेटिक रिसोर्सेज होगा, अभी तो हमें पता भी नहीं है, बहुत सारा हमसे अज्ञात भी होगा, कहता है ये उन जेनेटिक रिसोर्सेज पे लागू होता है जिन्हें सीबीडी के द्वारा कवर किया गया है। तो अगर यूपीएससी कहता है कि यह सीबीडी द्वारा किए गए, आ, मतलब कवर किए गए जेनेटिक रिसोर्सेज को ही कवर करता है, तो यस, और उनके उपयोग से होने वाले लाभ। तो एक तो UNCBD ने जिसको कवर किया है, एक तो वो प्लस ट्रेडिशनल नॉलेज, इन दोनों को एक्सेस बेनिफिट शेयरिंग इसके लिए है नगोया, इसी के लिए है नगोया, नगोया प्रोटोकॉल। ये लो, ये लाइन याद रखना, मैंने अलग से हाईलाइट की है, ये अलग से हाईलाइट करके मैंने आपको दिखाया बच्चा, इसको जरूर ध्यान रखना। ठीक है, नगोया हो गया बच्चा। अब नगोया प्रोटोकॉल में हमने ट्रेडिशनल नॉलेज को भी शामिल किया गया जो सीबीडी द्वारा कवर किए गए हैं और पारंपरिक ज्ञान उपयोग से उत्पन्न होने वाले लाभ है। चलो फिर एक्सेस एंड बेनिफिट शेयरिंग के ऑब्लिगेशन क्या है? आ, इसके लिए उन्होंने दो व्यवस्थाएं की है, मतलब ये एबीएस नगोया के अंदर जो दो व्यवस्थाएं है कि कैसे करोगे। पहला है नगोया प्रोटोकॉल, पूर्व सूचित सह-, सहमति की व्यवस्था की है, प्रायर इन्फॉर्म्ड कंसेंट प्लस जिन देशों में ये लेन देन हो रहा है म्यूचुअली एग्रीड टर्म्स है, पीआईसी प्लस मैट है किसके लिए, एबीएस ऑफ नगोया। मतलब अगर जब आपने इस व्यवस्था करोगे ना कि ये जेनेटिक रिसोर्स, उसका ट्रांसफर, उसका शेयरिंग, उसके बेनिफिट, तो प्रायर इन्फॉर्म्ड कंसेंट, पूर्व है ना सूचित क्या सहमति, और सेकंड है म्यूचुअली एग्रीड टर्म्स, ये हम एबीएस के लिए लेके आए हैं। एक्सेस बेनिफिट शेयरिंग, देश आपस में ही तय कर लेंगे, एक दूसरे को सूचित कर देंगे, हम ऐसा करने वाले हैं, हम ये देंगे, हम वो करेंगे, ये पूरी व्यवस्था है पीआईसी की, एम एट है ना, पिक मैट ऑफ एबीएस। ठीक है, तो क्या कह रहा है, अगर आपको अपने एब्स बनाने हैं, एब्स, एब्स जानते हो ना, यहां वो गिट्टियां सी बन जाती है, एब्स, एप्स अगर बनाने हैं तो एक काम करो, मैक एक पिक मतलब उठा के लेके आओ पीआईसी के, उससे उसका शॉर्ट कर दिया किसको, एक मैट को लेके आओ, उस पे हम अपने एप्स बनाएंगे।
PIC MAT, mutually agreed terms, prior informed consent, ABS. ये सब का सब क्या हो गया? These are all Nagoya, Nagoya protocol. I hope अब आपको याद रहेगा ये। तो इधर नगोया में एबीएस पिक मैट है, वहीं कार्टाजेना में क्या था बच्चा? कार्टाजेना में क्या था? कार्टाजेना प्रोटोकॉल में क्या था? एडवांस इन्फॉर्म्ड एग्रीमेंट, एआईए। उधर एआईए था, इधर पिक मैट एबीएस है, कार्टाजेना और इसके दोनों के बीच में। वेल डन, ग्रेट, ठीक है। फिर आया हमारा आईची टारगेट्स, है ना। आईची टारगेट्स क्या हुआ? एक 10 साल का हमारा फ्रेमवर्क था। ये सब याद रखना बच्चा, हमारा UNCBD से जुड़े हुए जितने भी टेक्निकल टर्म है, UNCBD देख लिया हमने, कार्टाजेना देख लिया हमने, नगोया हमने देख लिया, अब आया ये आईची। व्हाट इज दिस आईची, है ना। तो कहता है ये जेनेटिक रिसोर्सेज पे जो हमारा नगोया प्रोटोकॉल था जेनेटिक रिसोर्सेज के ऊपर, उस नगोया प्रोटोकॉल के साथ साथ जो कोप 10 था, किसका कोप 10? UNCBD का कोप 10। और मैं आपको बता दूं, जहां इसका ये कोप 10, कोप 10 है बच्चा, जहां यूएनएफसीसी के कोप हर साल होते हैं, हर साल होते हैं ना, United Nation Framework Convention on Climate Change हर साल मीटिंग करते हैं, अभी दिसंबर के फर्स्ट वीक में वापस से बैठने वाले हैं। वहीं UNCBD वाले हर साल नहीं बैठते, हर साल इनकी मीटिंग नहीं होती, कितने टाइम में होती है उसके लिए तो क्लास देखनी पड़ेगी अभी। जैसे यूएनएफसीसी वाले हैं, यूएनएफसीसी पेरिस एग्रीमेंट, उसके बाद क्या लेके आए, हर साल करते हैं कोप, है ना, कोप 1 2 3 4 लगातार चलता आ रहा है, एवरी ईयर है, ये वाला एवरी ईयर होता है, इनका कोप एवरी ईयर होता है, इन वाले का एवरी ईयर नहीं होता, not every year, not every year, not every year, हर साल नहीं बैठते ये, हर साल नहीं बैठते।
तो जब कॉप टेन हो रहा था, है ना, उसी में क्या बोला, नगोया के साथ साथ जैव विविधता को बचाने के लिए सभी देशों के द्वारा आने वाले दस सालों में क्या किया जाएगा, उसकी एक फ्रेमवर्क है क्या, आइची biodiversity टारगेट। जैसे हम क्लाइमेट चेंज को फाइट करने के लिए टारगेट सेट करते हैं ना, 2030 तक ये कर देंगे, 50 तक ये कर देंगे, 70 तक ये कर देंगे, 75 तक ये कर देंगे, वैसे ही जो ये आपके आइची टारगेट्स है, इसमें यह बताया गया कि साल 2010 से साल 2020 के बीच में, यानी कि 20 सालों, इन 10 सालों के अंदर हम biodiversity को प्रोटेक्ट करने के लिए हम करने क्या वाले हैं, उन सबको हमने बोला आइची टारगेट्स। याद रहेगा आइची? हाँ, 10 सालों की एक फ्रेमवर्क है ये। इसके अंतर्गत हमने क्या बनाया, हमने जैव विविधता के लिए एक स्ट्रेटेजिकली प्लान बनाया कि कैसे प्रोटेक्ट करने वाले हैं। तो उसके लिए इन्होंने क्या किया, जो हमने 20 टारगेट सेट किए। आइची टारगेट्स क्या है बच्चा, देखो एक एक करके फिर से याद दिलाता हूं। फिर से अगर मैं कहूं कार्टाजेना, कार्टाजेना प्रोटोकॉल, समझ में आया? कार्टाजेना प्रोटोकॉल किसके लिए है? Biosafety, biosafety, okay, living modified organism, genetically modified organism, और इसी से जुड़ा हुआ है हमारा एडवांस इंफॉर्म्ड एग्रीमेंट। फिर, फिर से दिखा रहा हूं मैं, फिर हमने यानी कि ये क्या था बच्चा, उसका जो गोल वन, जो गोल वन है उससे जुड़ा हुआ है। सेकंड आया हमारा Nagoya, Nagoya protocol, this is related to access benefit sharing. Goal third, this is goal third से जुड़ा हुआ था, ये गोल थर्ड से जुड़ा हुआ था। और इसमें हमारा क्या है, PIC plus mutually agreed terms, ये प्रोविजन है। ये हुआ। तीसरा हमारा क्या चला, तीसरा हमारा आया Aichi targets. What are these Aichi targets? ये भी बायोडाइवर्स, सब के सब biodiversity से जुड़े हुए, all are associated with biodiversity, biodiversity से जुड़े हुए बच्चा। आइची वाले क्या कह रहे हैं, साल 2010 से साल 2020 के लिए हमने 20, 2010 से 2020 तक biodiversity को प्रोटेक्ट करने के लिए हमने 20 टारगेट सेट किए हैं। इन 20 टारगेट्स को हमने 5 गोल में डिवाइड किया है। फाइव गोल्स, फाइव गोल्स है, goal A, goal B, goal C, goal D, goal E, ये वाली बात है।
तो ए से ई तक के हमने सेट बनाए हैं पांच कैटेगरी में, जिससे कि हम biodiversity को प्रोटेक्ट करने के लिए आईची टारगेट्स के रूप में हम जानते। कब लेके आए थे इसको भी बच्चा? कोप टेन था, किसका? UNCBD का। उसी में नगोया आया था, उसी में ये आया था। चलो यस, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, तालियों से स्वागत हो इन गोल्स का। पहला गोल है स्ट्रेटेजिक गोल ए। इसमें ये क्या करने वाले हैं? कहते सरकार, गवर्नमेंट और समाज में biodiversity को मेन स्ट्रीम में लेके आओ। हम biodiversity से रिलेटेड मुद्दों पे डिस्कस ही नहीं कर रहे, है ना, हमें पता ही नहीं biodiversity का लॉस क्यों हो रहा है, क्या वजह है। तो कहते हैं सरकार और समाज में जैव विविधता को मुख्य धारा में लाकर जैव विविधता के नुकसान के कारणों का पता लगाना, उससे जोड़ दिया हमने चार टारगेट उसके अंदर, और हमने इस स्ट्रेटेजिक गोल के अंदर चार टारगेट। बी में क्या कह रहा है? जैव विविधता पर दबाव को कम करना और टिकाऊ उपयोग को बढ़ावा देना, six target. Strategic goal C है पारिस्थितिकी तंत्र, स्पीसीज, जेनेटिक डाइवर्सिटी की रक्षा करके जैव विविधता की स्थिति में सुधार करना, तीन गोल। स्ट्रेटेजिक गोल डी, जैव विविधता और पारिस्थितिकी तंत्र सेवाओं में सभी को लाभ मिले, वही गोल वन टू थ्री से ही जुड़े हुए हैं। और भागीदारी योजना है स्ट्रेटेजिक गोल ई, लोगों को पार्टिसिपेट करो, नॉलेज मैनेज करो, कैपेसिटी बिल्डिंग करो, उसके माध्यम से हम जैव विविधता को और उसके संरक्षण को बढ़ावा देंगे। इस हिसाब से ये हमने सेट कर दिए थे ट्वेंटी टारगेट्स अंदर फाइव गोल। क्या दो हज़ार बीस चला गया है? क्या ये टारगेट अचीव हुए हैं? हमेशा की तरह जवाब है no, not achieved, not achieved. नहीं भाई, हम इनको अचीव ना कर पाए। प्रॉब्लम क्या था? टारगेट रियलाइजेशन का फेलियर हो गया, ओवर एम्बिशियस है ना। पांच महीने में यूपीएससी पीटी मेंस इंटरव्यू सबको तबाह कर देंगे एक सेकंड में। वो बस्सी वाला आया था ना, बस्सी, बस्सी का देखा था ना यूट्यूब पे यूपीएससी की तैयारी, घर वालों को बोल, अरे बस्सी फिल्मों में भी आता है, comedian, start stand up comedian, अब तो रणबीर कपूर के साथ भी आ रहा है फिल्मों में। वो मूवी आई थी ना, वो झूठी मक्कार वाला कुछ ऐसा था वो, उसमें वो यही बोलता है टारगेट रियलाइजेशन बड़ा खराब था, समझ ही नहीं आ रहा था लाइफ में करना क्या है, बस बोल दिया घर वालों को यूपीएससी करना है।
ठीक है, तो बस वही वाली बात हुआ। उन्होंने बोला यार आपने ओवर एम्बिशियस टारगेट सेट कर दिए, ये अनअचीवेबल थे। तो फिर क्या करें भाई, अब हमारे पास का रास्ता है, कैसे बचाएंगे इस biodiversity को? तो फिर से बैठे 2020 के बाद फिर से इन्होंने बैठना शुरू किया और बैठना शुरू किया तो बैठ के जो हुआ है ना, फिर से एक कॉप को लेके आएंगे, फिर से कॉप आएगा। तो कॉप के बारे में बता देता हूं, हर दो साल में, हर दो साल में हम देखते हैं क्या हुआ, क्या क्या अचीवमेंट हुआ है। Every meets every two years to review, ये दो साल में होती है। यूएनएफसीसी हर साल है, ये हर दो साल में हो रही है। ठीक है बच्चा, तो कॉप फिफ्टीन, कॉप फिफ्टीन क्योंकि देखो कॉप टेन कब हुआ था इसका, कॉप टेन हुआ था 2010 में, दिस वाज कॉप टेन। तो कॉप फिफ्टीन कब होगा बच्चा, 2000, मतलब 10 साल तो हो चुके होंगे, 2020 के बाद आ गया। तो कॉप फिफ्टीन हुआ इनका 10 साल के बाद। कब बैठे इन्होंने, ये कॉप बैठे बाईस, दो हजार बाईस मॉन्ट्रियल कनाडा में, और बोला कि इस ग्रह पर रहने वाली दुनिया की जैव विविधता की रक्षा और बहाली के लिए हमें तत्काल कार्यवाही करनी होगी, और हम वादा करते हैं कि हम वादा ही करते जाएंगे। तो व्हाट इज दिस कॉप फिफ्टीन, इसके बाद व्हाट इज मॉन्ट्रियल सम्मेलन, व्हाट इज कुनमिंग, व्हाट इज कुनमिन हो गया, व्हाट इज ग्लोबल biodiversity फ्रेमवर्क। ये 2020 के बाद की कहानी है जब हम आईची टारगेट्स को अचीव नहीं कर पाए, तो उसके बाद हम क्या बोल बचन कर रहे हैं ये सब देखेंगे। ग्लोबल biodiversity फ्रेमवर्क क्या है, थर्टी बाई थर्टी टारगेट्स क्या है, ये सब कॉप फिफ्टीन क्या मेजर फाइंडिंग्स क्या थी, ये सब का सब, सब का सब, ये सब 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 सब, ये सब करेंगे हम कल के सेशन में। कल तीसरा सेशन होगा और कल ये कंप्लीट हो चुका होगा। तो अगर आपको ऐसे ही जबरदस्त तरीके से, अ, नेक्स्ट सिक्स मंथ के अंदर complete environment, geography, C SAT, comprehension, economy, polity, history, ये सब कंप्लीट करना है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, तो आप हमारे प्रीलिम्स जयते प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। मात्र पचपन सौ रुपये में आपको ये कोर्स मिल जाएगा। मेरा कूपन कोड नवीन लगा सकते हैं, याद रखना नवीन कूपन कोड। अगर आपको इनको इस्तेमाल करते हैं अड्डा की ऐप से तो ये जंग जीती जा सकती है इतने ही प्यार से और इतने ही आनंददायी तरीके से। इन नंबर में से किसी पे भी कॉल कर लेना बच्चा। This is my Telegram channel and this is my coupon code Naveen, है ना।
कॉल कोई भी नंबर पे कर लेना, कोड नवीन ही लगना चाहिए, बस ये ध्यान रखना। बाय बाय, टेक केयर बच्चा, कल मिलते हैं फिर एक और जोरदार सेशन में, धमाधम चमाचम बरसात होगी कल भी ज्ञान की, नॉलेज की। और मंडे ट्यूसडे का हमारा सेशन होगा Asia mapping part one, part two, और वेंसडे के दिन एक जबरदस्त सेशन होगा सी सेट 2024 prelims, UPSC prelims 2024 C SAT को लेके एक स्ट्रेटेजी सेशन रिक्वायर्ड है, वो मैं लेके आ रहा हूं आपके साथ नेक्स्ट वीक, तो बने रहना, अच्छे से पढ़ना बच्चा, इस बार 80 जंग जीतांगे।